क्या हाल है दोस्तों, कैसे हैं? मैं हूं बिलाल और हम सीख रहे हैं sqlmodel. Last video में हमने क्रिएट और गेट की रिक्वेस्ट बनाई थी और आज की वीडियो में हम update और delete की रिक्वेस्ट बनाएंगे। बहुत ही ज्यादा आसान है, सारा कॉपी पेस्ट है, बस समझ के करना होगा। मॉडिफिकेशन हमारी जिम्मेदारी है, कोड देना इनका काम है और समझना हमारा काम है। तो हम सबसे पहले आ जाते हैं अपने कोड के ऊपर। कोड के ऊपर आने के बाद मैं इसको सी एम डी करूंगा। सी एम डी में करने के बाद इसको जूम कर देंगे, बड़ा कर देंगे और इसको अपने वी एस कोड के ऊपर ओपन कर देंगे। ये वही सारा कोड है जो लास्ट वीडियो में हमने किया था, ठीक है ना। तो इसको तो समझने की जरूरत नहीं, इसको हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, अपने सर्वर को रन करेंगे। हम कहेंगे पोएट्री रन करो। किसको रन करो? यूवी कॉन को। उसके अंदर एसक्यूएल के एसक्यूएल कर्ड का फोल्डर है, इसमें जाओ। इसके अंदर मेन की फाइल है, इसमें जाओ। मेन की फाइल में ऐप का ऑब्जेक्ट है, इससे रन करो, हाइफन हाइफन रीलोड, ठीक है। इंटर कर देंगे, हमारा सर्वर अप हो जाएगा। हमारा सर्वर बिल्कुल नॉर्मल चल रहा है। इसको मिनिमाइज करते हैं और आ जाते हैं अपने ब्राउजर पे। ब्राउजर पे आने के बाद यहाँ पे ये रहा हमारा डी बी, उसके अंदर तीन टास्क बने हुए जो हमने बनाए थे। हम आ जाते हैं दोबारा से sqlmodel के ऊपर और अपने कोड के ऊपर। कोड के ऊपर आने के बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक और काम करेंगे। क्या काम करेंगे, यहाँ पे एक एपीआई बनाएंगे। एपीआई के लिए वो update की रिक्वेस्ट होगी, तो मैं इसको करता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद इसको मैं करूंगा पेस्ट। पेस्ट करने के बाद पोस्ट की जगह मैं कर दूंगा update, और सॉरी पुट, पोस्ट को कर दूंगा पुट कर दूंगा। और यहाँ पे हमें लानी है, हमें एपीआई बनानी है। तो हम आ जाते हैं अपने, अब मुझे एपीआई बनाना नहीं आती, अब मैं क्या करूंगा, मतलब update की एपीआई बनाना नहीं आती, तो मैं sqlmodel के पास जाऊंगा, यहाँ कहूंगा update, update लिखूंगा। पहले ही लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे। ये सारी चीजें मैं समझा रहे कि भाई देखो update की इस तरह से कर एपीआई बनती है, तो आप बिल्कुल इस डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ें। मैं तो पढ़ चुका, अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो यहाँ पे ये रही एपीआई, इसको कर देंगे कॉपी। कॉपी कर दिया इस सारे कोड को और यहाँ पे लाके पेस्ट कर दिया। कितना ज्यादा आसान था, हमारे पास सारा कोड आ चुका है। सारा कोड आ चुका है। कोड आने के बाद यहाँ पे हम करेंगे क्या, यहाँ पे हम पाथ पैरामीटर भी दे सकते हैं। मुख्तलिफ तरीके हैं एपीआई बनाने के, मुख्तलिफ तरीकों से कर हम update कर सकते हैं डेटा। तो फिलहाल हम यहाँ पे करते हैं क्या, यहाँ पे हम करते हैं टास्क। हम इसको बॉडी में टास्क देंगे, इसकी टाइप होगी टास्क, ठीक है, जिसकी टाइप होगी टास्क। उसके बाद इसका पहले रीनेम कर देते हैं, इसका नेम चेंज कर, नेम चेंज करते हैं। यहाँ पे करता हूँ टास्क और लाइन बाय लाइन आते हैं। मैंने इसका नाम चेंज कर दिया, update करो भाई टास्क को, और उसके जो है बॉडी के अंदर हम एक टास्क भेजेंगे जिसकी टाइप भी होगी टास्क। उसके बाद सेशन क्रिएट किया, सेशन में इंजन पास कर दिया और एक स्टेटमेंट का वेरिएबल बनाया। उस वेरिएबल के अंदर हम क्या करें कि भाई उस वेरिएबल में हम स्टेटमेंट दे रहे हैं। क्या स्टेटमेंट दे रहे हैं, हम कह रहे हैं सिलेक्ट करो। कहाँ से सिलेक्ट करो, हमारे डी बी में जाओ, सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करने के बाद किसको सिलेक्ट करो, हमारे टास्क टेबल को सिलेक्ट करो और उस टास्क टेबल के अंदर टास्क डॉट आईडी बराबर होनी चाहिए किसके, टास्क। ये टास्क कौन सा है, ये बॉडी से टास्क आएगा, ये ये वाला टास्क है, इसकी आईडी के बराबर होनी चाहिए। ये हमारा स्टेटमेंट है जो कि क्या करेगा, जिस हमें जिस टास्क को update करना है उस टास्क को डेटा हमारे डेटा में से लेकर आ जाएगा। ठीक है, तो हमने कहा ये जो हमारी स्टेटमेंट है इसको एग्जीक्यूट करो, जब एग्जीक्यूट हो जाए तो उसका जो भी रिजल्ट आए इस रिजल्ट के अंदर सेव कर दो। और उस रिजल्ट को हमने एक और वेरिएबल बनाया जिसको मैं करता हूँ रीनेम डीबी अंडरस्कोर टास्क। ठीक है, उस रिजल्ट को हमने रिजल्ट डॉट वन कर दिया कि इसके अंदर सेव कर दो। किसके अंदर सेव कर दो, इसके अंदर। जिस टास्क को हमें update करना है वो टास्क हमारा डीबी अंडरस्कोर टास्क के अंदर सेव हो जाएगा और ये टास्क हमारा डीबी से आएगा। ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गई। अब इसको हम करते हैं कॉपी। कॉपी करने के बाद हम कहेंगे हीरो डॉट एच की जगह जब ये टास्क आ जाए भाई तो इसको क्या करो, इसके कंटेंट को update करो। किससे update करो, ये जो हमारी बॉडी है इस बॉडी में जो कंटेंट है इससे update करो। तो टास्क डॉट कंटेंट इससे update कर दो। जब update हो जाए जब update हो जाए तो इसको इसको कॉपी करते हैं। जब update हो जाए तो पहले इसको मैं जरा सा कंट्रोल डी we कर दिया और इस लाइन को हटा देते हैं, इस लाइन को हटा देते हैं। ठीक है, इसकी जरूरत नहीं है। अब समझते हैं, हमने कहा जब हमारा डीबी डॉट टास्क का कंटेंट है वो उसके अंदर असाइन कर दो, जो हमारी बॉडी बॉडी है उसके अंदर जो कंटेंट आएगा उससे update कर दो। जब update हो जाए तो हमारा जो ये डीबी टास्क है अपडेटेड टास्क हो गया, इसको ऐड कर दो हमारे डेटाबेस में, कमेंट कर दो और उसके बाद हमारे जो डेटाबेस में ये डीबी टास्क है इसको रिफ्रेश कर दो। और रिफ्रेश करने के बाद मैं ये कहता हूँ कि इसको यहाँ से रिटर्न भी कर दो। डीबी जो भी ये टास्क होगा, जो भी update होगा, update होने के बाद इसको रिटर्न भी कर दो। सेव कर दिया। ठीक है, सेव करने के बाद इसको अब हम क्या करते हैं, ट्राई करते हैं थंडर क्लाइंट के ऊपर। तो मैं आता हूं यहाँ पे थंडर क्लाइंट के ऊपर, थंडर क्लाइंट के ऊपर इसके ऊपर आ जाते हैं और इसको हटा देते हैं, इसकी जरूरत नहीं, इसको भी हटा देते हैं। पुट की रिक्वेस्ट है, यहाँ पे मैं इसको हटा देता हूँ। पुट की रिक्वेस्ट के बाद बॉडी के अंदर हमें क्या भेजना है, टास्क भेजना है। टास्क के अंदर हमारे पास क्या था, आईडी है, और आईडी के बाद हमारे पास आईडी क्या दें, हम अपने पहले डीबी में जाते हैं। डीबी के अंदर हम कहते हैं आईडी थ्री, आईडी थ्री को हम चेंज करेंगे, आईडी थ्री टास्क को हम चेंज करना चाहते हैं। तो हम आते हैं आईडी थ्री, आईडी थ्री लिख देते हैं यहाँ पर और कॉमा, कॉमा के बाद हम कहते हैं भाई इसको चेंज कर दो टास्क थ्री अपडेटेड। ठीक है, इसको कर दो। ये हमारी बॉडी है, इस बॉडी के जरिए हमने कहा कि भाई आईडी थ्री वाले टास्क को क्या कर दो, उसके कंटेंट को update कर दो। इससे मैं जैसे ही रिक्वेस्ट भेजूंगा देखो update हो चुका है। अगर हम आ जाएं अपने डीबी के ऊपर, यहाँ पे अभी देखो टास्क थ्री के ऊपर क्या लिखा हुआ है, सिर्फ टास्क थ्री। मैं रिफ्रेश करता हूँ, मैं रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, रिफ्रेश करूंगा, टास्क के ऊपर आ जाऊंगा और यहाँ पे देखेंगे टास्क थ्री अपडेटेड। अब हमें टास्क फोर आईडी जो फोर है इसके टास्क को हमें update करना है, तो हम आ जाएंगे दोबारा रिक्वेस्ट के ऊपर, इसको कहेंगे भाई आईडी फोर के ऊपर जाओ और फोर के ऊपर जाने के बाद टास्क फोर अपडेटेड सेंड कर दो रिक्वेस्ट, ठीक है, ये भी update हो गया। कितना आसान तरीके से हो रहा है, बिल्कुल हलवा कॉपी पेस्ट किया है सारा, अपना सिर्फ दिमाग लगाए मॉडिफाई करने के लिए, जिस तरह हमने पूरा सर्वर लिखा है। देखो टास्क फोर भी अपडेटेड हो गया और टास्क टू को update करना आपका होमवर्क है। यहां तक बात समझ में आ गई। अब हमें delete करना है, बहुत ज्यादा आसान है। delete लिख दिया, भाई अभी हमें delete करना सिखाओ, delete लिख दिया, इसके ऊपर चले गए चले गए यहाँ पे आए आए स्क्रॉल डाउन किया, स्क्रॉल डाउन किया, यहाँ पे इसको ओपन किया। देखो ये पूरी डॉक्यूमेंटेशन में हमें delete करना बता रहा है, one by one, one line, her line के ऊपर ये बता रहा है, इस लाइन के ऊपर हम ये कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। तो इसके ऊपर क्या करेंगे, हम करेंगे इसको कॉपी, कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद दोबारा कोड के ऊपर आ गए, अपने मेन के ऊपर आ गए और यहाँ पे गेट के नीचे, इस बार गेट के नीचे बना देते हैं, ठीक है। इसको हम करते हैं पेस्ट। पेस्ट करने के साथ हम अपना राउट भी बना देते हैं, इसको करते हैं कॉपी, कॉपी करने के बाद इसको करते हैं पेस्ट, पेस्ट करने के बाद गेट को कर देंगे delete, गेट को कर देंगे delete, ठीक है, delete कर दिया। अब यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, हम इसको कह रहे हैं भाई delete करो टास्क को, वही मॉडिफाई वाला काम है, कुछ भी नहीं। हीरो की जगह टास्क लिख दिया, मॉडिफाई करो, इसके अंदर हम करेंगे टास्क, बल्कि इसके अंदर हम आईडी भेजेंगे, आईडी होगी इंटीजर, आईडी होगी इंटीजर, ठीक है, और कुछ भी नहीं होगा। या चाहे तो टास्क भी भेज देते हैं, पूरा टास्क ही भेज देते हैं, वो हमारे पे है ना, हमारी मर्जी, कुछ भी भेजे भाई, हमारा कोड हमारी मर्जी। अच्छा, delete टास्क करो, इसके अंदर हम टास्क भेजेंगे पूरा के पूरा। उस टास्क के अंदर क्या हुआ, सेशन क्रिएट हुआ, फिर हमने स्टेटमेंट बनाई, स्टेटमेंट यही बनाई कि हमारे टास्क के टेबल के अंदर जाओ, वहां पे इसकी जो आईडी है टास्क डॉट आईडी बराबर होनी चाहिए किसके, जो बॉडी में आ रहा है ना टास्क, ये बॉडी है, ये बॉडी वाला टास्क है, ये टास्क हम बॉडी में भेज रहे हैं, इसकी जो आईडी है इसके बराबर होनी चाहिए। वो टास्क जो है लेकर आओ और इस स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करो। एग्जीक्यूट करने के बाद डीबी डीबी टास्क के नाम से एक वेरिएबल बनाया और जो डेटाबेस से टास्क आएगा वो यहाँ पे लाके इस वेरिएबल में सेव कर दो, सेव कर दो, इसको फिर हटा दो, इसकी जरूरत नहीं, इसको मिटा दिया। जब ये डीबी टास्क हमारे डेटाबेस से आ गया तो हमने कुछ नहीं कहा, हमने कहा सेशन को भाई इस टास्क को delete कर दो। delete करने के बाद कमेंट कर दो, रिटर्न कर दो, क्या रिटर्न कर दो, रिटर्न कर दो task deleted dot dot dot, save कर दिया। वही बात है, पहले हमने क्या किया, हम अपने डीबी से अगर अपने टास्क को लेकर आए, टास्क को लाने के बाद उसको डीबी टास्क के अंदर सेव किया, सेव करने के बाद हमने सेशन, सेशन से कहा कि भाई इस टास्क को जो है delete कर दो, सेव कर दिया। अब कुछ नहीं करते, अपने कोड के ऊपर जाते हैं, अपनी रिक्वेस्ट के ऊपर जाते हैं, पुट की जगह हम करेंगे delete, बाकी राउट हमारा सारा सेम रहेगा, इसके अंदर हमने कुछ भी चेंजेस नहीं किए और फोर को ही हम delete कर देंगे।
फोर को ही delete करते हैं। सेंड की रिक्वेस्ट की, ये कह रहा है मेथड not allowed. क्यों भाई मेथड not allowed, जरा इसको चेक कर लेते हैं क्या हमने प्रॉब्लम कर ली। इसके अंदर हम आ गए, इसके अंदर टास्क डॉट I D पे हमने किया, ठीक है, और ये टास्क ही है और टास्क डॉट I D सब कुछ सही है, मेथड क्यों हमें वो कर रहा है। अच्छा दोबारा से भेज के देख लेते हैं। और यहाँ पे हमारी रिक्वेस्ट भी delete, ठीक है, delete की है रिक्वेस्ट। इसके ऊपर आए टास्क आईडी और सेंड, टास्क डिलीटेड, ठीक है, वो update नहीं हुआ हुआ था उस वक्त, इस वजह से टास्क delete हो चुका है। अब हम दोबारा से अपना टास्क एक और delete करते हैं। कौन सा टास्क delete करते हैं, पहले हम अपने नियॉन डीबी के ऊपर आ जाते हैं। नियॉन डीबी के ऊपर आने के बाद इसको रिफ्रेश करते हैं, हमारा एक टास्क कम हो जाना चाहिए। कहाँ पे है हमारे टास्क, हमारा टास्क एक कम हो गया। अब हमें जो है टास्क टू, टास्क टू जो है उसको delete करना है। हम आ जाएंगे टास्क टू के ऊपर भाई, तो टास्क टू के ऊपर आ गए, हमारा जो है टास्क टू delete कर दो और इस टास्क टू में कंटेंट जो है हम भेज देते हैं। इसकी जरूरत नहीं है कंटेंट की, लेकिन चूंकि हमने वहां वैलिडेशन लगाई हुई है कि भाई ये वैलिडेशन लगाई हुई है, इसलिए हमें कंटेंट पास करना जरूरी है, वरना हम इसको हटा दें तो हम सिर्फ आईडी भी पास कर सकते हैं, इसमें प्रॉब्लम नहीं। तो अब हम टू को delete करते हैं, हमने सेंड किया, टू भी delete हो गया, जबरदस्त, कितना ज्यादा आसान। रिफ्रेश करके देखें भाई, और जैसे ही रिफ्रेश हुआ टास्क टू हमारा delete हो चुका होगा। वाह कितना ज्यादा आसान है भाई, पूरी टू do app बन गई। टास्क को delete करो, ऐड करो, update करो, इंसर्ट करो, पुट करो, क्रिएट करो, जो आपका मन करे वो करो। अच्छी लगे तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।